Hello students, welcome to my YouTube channel. Students, आज की वीडियो में मैं आपको class-9 की एक्सरसाइज 12.1 का क्वेश्चन 2 करवाने लगी हूँ। तो चलिए पहले हम इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं। The triangular side walls of a flyover have been used for advertisements. The side of the walls are 122 meter, 22 meters and 120 meter. ठीक है, तो यहाँ तक का क्या मतलब है कि एक फ्लाईओवर है, वहाँ पे एक ट्रायंगुलर, ये देखो वॉल्स बनी हुई हैं जिसकी, अ, जो लेंथ है 120 मीटर, 22 मीटर और 122 मीटर ये दी हुई है। ठीक है, एडवर्टाइजमेंट के लिए ये इस वॉल को यूज़ किया जाता है। ठीक है, फ्लाईओवर पे ये बनी हुई है ये। तो और क्या उन्होंने बोला है कि the adver-, the advertisement yield and earning rupees 5000 per metre square per year. ये जो कंपनी एडवर्टाइजमेंट कंपनी है वो पर ईयर जो है वो 5000 रुपीज़ पर मीटर स्क्वायर, अ, जो है वो अर्न करती है। तो a company hired one of its wall for 3 month, और कंपनी ने 3 मंथ के लिए जो वॉल्स हैं वो रेंट पे ले ली हैं। ठीक है, और how much rent did it pay, तो वो कितना रेंट पे करेगी कंपनी जो है वो कितना रेंट पे करेगी। तो ये निकाल, अब इसका सबसे पहले तो हमें इसका एरिया निकालना पड़ेगा। ये जो ट्रायंगल बना हुआ है ना फ्लाईओवर के यहाँ पे साइड्स दी हुई हैं, इसका हम पहले एरिया निकालेंगे, उसके बाद हम इसका रेंट निकालेंगे कि वो कितना, अ, पे करती हैं। ठीक है कंपनी। तो चलिए हम सम सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ये वॉल मैंने बना ली है। ठीक है, तो वॉल पे उन्होंने क्या दिया हुआ है, वॉल की जो, अ, उन्होंने दी हुई है देखो 122 मीटर, 22 मीटर और 120 मीटर। तो मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ 122 मीटर और 120 मीटर और ये है 22 मीटर। ये उन्होंने दिया हुआ है क्वेश्चन के बीच में। ठीक है, ये देख लो 122, 120 और 22 मीटर। तो यहाँ पे मैंने इसकी डायग्राम जो फिगर ड्रॉ कर ली है। तो चलिए सबसे पहले हम इसके लिए क्या करना होएगा, हमें इसका एरिया निकालना है ये जो ट्रायंगल का। ठीक है, तो, तो हम लिखेंगे side of the triangle solution लिखेंगे, side of triangular are, sides of triangular are. Sides क्या है हमारी? A is equal to 122 metre, B is equal to 120 metre और C is equal to 22 metre. तो अब हमने एरिया फाइंड आउट करना है हीरोन्स फार्मूला, क्योंकि थ्री साइड, तीनों साइड जो है डिफरेंट है, तो यहाँ पे हीरोन्स फार्मूला यूज़ होएगा। तो हमने इसका एरिया निकालने के लिए हमें पहले सेमी पैरामीटर पता होना चाहिए। सेमी पैरामीटर क्या होता है? A plus B plus C, सभी साइड को प्लस बाय टू। तो सभी साइड क्या है? One hundred twenty two metre, one hundred twenty two metre, one hundred twenty metre B और सी है twenty two metre divided by two. तो this is equal to, अब तीनों को अगर हम प्लस कर देंगे तो वो आ जाएगा two hundred sixty four metre, ठीक है। तो अब अब टू से डिवाइड कीजिए इसको, टू हंड्रेड सिक्सटी फोर को आप टू से डिवाइड करोगे, टू वन का टू, फिर सिक्स आया नीचे, टू थ्री का सिक्स, फिर फोर आया नीचे, तो टू टू का फोर, तो ये आ गया हमारा वन हंड्रेड थर्टी टू। तो इसको कट किया तो ये आ गया वन हंड्रेड थर्टी टू। तो एस हमारा क्या आ गया? One hundred thirty two metre, ठीक है। तो अब हमने क्या निकालना है? एरिया। तो एरिया क्या होता है? तो एरिया क्या होएगा? Area is equal to S, S minus A, S minus B, S minus C, ये होता है ना एरिया का फार्मूला, ठीक है। तो this is equal to S क्या हमारे पास वन हंड्रेड थर्टी टू, फिर एस क्या है one hundred thirty two, A क्या है one hundred twenty two, value fill करती जाने हमने बस और कुछ नहीं करना। फिर एस की वैल्यू लिखेंगे, एस क्या है one hundred thirty two minus B की वैल्यू क्या है वन हंड्रेड ट्वेंटी मीटर, फिर एस क्या है वन हंड्रेड थर्टी टू और सी क्या है ट्वेंटी टू मीटर, ठीक है। तो, तो ये सारा मीटर्स में था, तो यहाँ पे आ गया मीटर स्क्वायर, ठीक है, बाहर लिख दिया। तो अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो one hundred thirty two as it is आ गया। वन हंड्रेड थर्टी टू में से वन हंड्रेड ट्वेंटी टू को माइनस किया तो वो आ गया टेन, ठीक है? और उसके बाद 132 में से 120 को माइनस किया, वो आ गया 12 माइनस करके देख लीजिए। 132 में से 22 माइनस किया तो वो आ गया 110 मीटर स्क्वायर, ठीक है? मीटर स्क्वायर बाहर आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसका फैक्टर बनाएँगे, ठीक है? तो 132 के फैक्टर क्या बनेंगे देखिए। तो 132 के फैक्टर बनाइए 132 ठीक है? तो ये गया टू सिक्स का ट्वेल्व, टू सिक्स का ट्वेल्व, ठीक है? तो टू थ्री का सिक्स, फिर टू थ्री का सिक्स, फिर थ्री वन का थ्री, थ्री वन का थ्री, ठीक है? फिर ये इलेवन पे चला गया, इलेवन वन द इलेवन. तो अब हम क्या करेंगे, वन हंड्रेड थर्टी टू के ये फैक्टर बन गए, तो यहाँ पे लिख देंगे two two multiply two multiply three multiply eleven, ठीक है? तो ये आ गया। अब हम टेन, तो टेन के क्या बनेंगे, टू फाइव द टेन, ठीक है ना? टेन के क्या बन गए, टू फाइव द टेन. और ट्वेल्व के बना दीजिए, ट्वेल्व के क्या बनेंगे, ट्वेल्व के बनेंगे टू सिक्स का ट्वेल्व, टू सिक्स का ट्वेल्व, टू टू थ्री का सिक्स, थ्री वन का थ्री। तो ट्वेल्व के बन गए हमारे two multiply two multiply three, two multiply two multiply three. अब हमने बनाने वन हंड्रेड टेन के, तो वन हंड्रेड टेन के आ, होते हैं, बनाते हैं हम वन हंड्रेड टेन के, यहाँ पे बनाती हूँ। तो वन हंड्रेड टेन के हो गए, तो ये गया टू फाइव का टेन, टू फाइव का टेन, ठीक है? तो ये फाइव वन का फाइव, फाइव वन का फाइव, तो इलेवन वन का इलेवन, तो ये आ गया <clears throat> वन हंड्रेड टेन के बने two five eleven, two five और इलेवन। तो ये थे हमारे, ठीक है? तो ये सारा रफ वर्क है, ये रफ वर्क आपने करना है साइड में, ठीक है? और उसके बाद अब हमने क्या करने हैं, देखिए अब मैं इसको सारी की सारी ना, अब इसके पेयर बन जाए, इसको खोल लेती हूँ, चलो एक बार सारे के सारे ना, तो ये मल्टी सारी ब्रैकेट खोल लेती हूँ। Two two three multiply eleven multiply two multiply five, ये अब ये लिख लेती हूँ two multiply two multiply three, और फिर ये लिख लेती हूँ two multiply five multiply eleven. मैं सारे को ब्रैकेट खोल के लिख दिया, ठीक है। अब अब देखो इसके पेयर बनाने, जो मेन चीज़ देखो, या ये टू और ये पेयर बन गया एक, ठीक है, तो ये टू बाहर आ गया एक। उसके बाद देखिए एक पेयर ये है, ठीक है, तो ये इसका एक बाहर आ गया, ठीक है। उसके बाद एक टू ये है, एक टू ये है, इसका पेयर बाहर आ गया, ठीक है। उसके बाद देखो टू अब नहीं है, अब हम थ्री की तरफ देखते हैं, ये एक थ्री है और ये एक थ्री है, ये इसका पेयर बन गया तो इसका एक थ्री बाहर आ गया, ठीक है। उसके बाद देखिए फाइव, ये एक फाइव है और ये एक फाइव है, ठीक है, तो इसका एक फाइव बाहर आ गया। उसके बाद क्या बचा, इलेवन, एक इलेवन ये है, एक इलेवन ये है, तो इसका एक इलेवन बाहर आ गया। तो ये क्या हो गया, अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो मल्टीप्लाई किया टू टू का फोर, फोर टू का एट, तो एट थ्री का ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो वो आ गया वन हंड्रेड ट्वेंटी। फिर वन हंड्रेड ट्वेंटी को हमने फिर इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इलेवन ज़ीरो का ज़ीरो, इलेवन टू का ट्वेंटी टू, तो इलेवन वन दा इलेवन और इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, तो ये आ गया थर्टीन टू ज़ीरो, ठीक है। तो इसका आंसर आ गया one, one three two zero metre square, ठीक है। साथ में मीटर स्क्वायर हमने डालते जाना है, ठीक है। तो ये आ गया हमारा एरिया, ठीक है। तो यहाँ तक हमने अब एरिया निकाल लिया इस वॉल की, जो ट्रायंगल साइड की जो वॉल बनी इसका हमने क्या निकाल लिया, ट्रायंगल का एरिया निकाल लिया, ठीक है। अब हमने क्या निकालना है कि वो रेंट थ्री मंथ के लिए जो है, रेंट फॉर थ्री मंथ, ठीक है। तो उसके लिए ले आकर क्या लिखेंगे हम, तो उन्होंने हमें क्या दिया, दिया हुआ है कि the advertisement yield and earning rupees five thousand per metre square per year, ठीक है। तो हम इसके लिखेंगे rent for, rent for one year, one year के लिए rent for one year per metre square, per metre square वो कितना है, रुपीज़ फाइव थाउजेंड, ठीक है। पर ईयर का मतलब, वन ईयर का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हो गया ट्वेल्व मंथ, ट्वेल्व मंथ हो गया ना इसका मीनिंग। तो वन ईयर का मीन्स क्या हो गया, ट्वेल्व मंथ। तो रेंट फॉर वन ईयर इतना हो गया, ठीक है। तो रेंट फॉर थ्री मंथ क्या होगा, three month, rent for three month per metre square क्या होएगा कि हम फाइव थाउजेंड को मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री के साथ। अगर इसको ईयरली बनाना है तो हम क्या करेंगे, नीचे ट्वेल्व लगा देंगे कि वन ईयर में ट्वेल्व मंथ्स होते हैं, ठीक है। तो ये आ गया। तो अब क्या करेंगे, अब हमने निकालना है, अब, अब क्या है, rent for three month फॉर कितने मीटर स्क्वायर का निकालना है? One thousand three hundred twenty metre square, ठीक है ना? ये तो मीटर स्क्वायर का है, तो हमने निकालना है one thousand three hundred twenty metre square. जो हमने एरिया निकालना है ना, इसका हमने, जो हमने एरिया निकालना है इसका हमने निकालना है इतने one thousand three hundred twenty metre square का कितना रेंट बनता है थ्री मंथ के लिए, तो हम वो लिख देंगे, ठीक है ना। तो वो आ गया। अब इसको क्या करेंगे, five thousand multiply three by twelve और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेंटी मीटर स्क्वायर, ट्वेंटी, ठीक है, सॉरी ट्वेंटी आ गया, यहाँ पे रुपीज़ लिख लेंगे, ठीक है। तो अब हमने क्या करनी है, इसकी कटिंग। कटिंग के लिए क्या देखो, आ, ये कटेगा, ये आ गया आपका फोर थ्री का ट्वेल्व, ठीक है, फोर थ्री का ट्वेल्व पे कट गया। और उसके बाद ये देखिए, अब ये thirty one hundred thirty two जो है उसको हम one thousand three hundred twenty को फोर से डिवाइड करते हैं, वन हंड्रेड थर्टी को हम फोर से डिवाइड करते हैं तो फोर थ्री का ट्वेल्व, वन बचा, टू ऊपर से आ गया, फोर थ्री का ट्वेल्व, ज़ीरो, फोर ज़ीरो का ज़ीरो, तो ये आ गया अपना थ्री हंड्रेड। तो ये कटिंग करके फोर से कट के आ गया थ्री हंड्रेड थर्टी, ठीक है। तो ये क्या बना अब हमारे पास, ये आ गया, आ, ये आ गया हमारा रुपीज़ फाइव थाउजेंड मल्टीप्लाई, बाकी तो सारा कट गया, थ्री हंड्रेड थर्टी को वन से, तो ये आ गया थ्री थ्री ज़ीरो, ये आ गया हमारा, नीचे वाले सारे कट गए। तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे हम, तो थर्टी थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई किया, ठीक है ना, ये फाइव को थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव थ्री का फिफ्टीन, फाइव थ्री का फिफ्टीन और one sixteen, one hundred sixty five आ गया। तो ये थ्री ज़ीरो एक लग गई साथ में, ये मल्टीप्लाई का रूल होता है ना कि आप जो फाइव को थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, बाकी इसकी ज़ीरो भी और इसकी भी ज़ीरो साथ लग जाती हैं, ठीक है। तो ये थ्री ज़ीरो इसकी लगी, एक ज़ीरो इसकी लगी, तो ये आपका आ गई इतने रुपीज़ जो है वो रेंट पे किया कंपनी ने, ठीक है। तो ये था हमारा question number two, exercise one point, exercise twelve point one का। तो I hope आपको अच्छे से समय लग गया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.